हेलो बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम है सिद्धार्थ मिश्रा। लोग मुझे प्यार से msm sir कहते हैं। जो एम है इसका मतलब मैथमेटिक्स है, एस का मतलब सिद्धार्थ है, एम का मतलब मिश्रा है। तो मेरे नाम से ही आपको क्लियर हो गया होगा कि मैं एक मैथ्स का टीचर हूं और मैं रेगुलरली sankalp bharat JEE channel में दिखता हूं, बच्चों को मैथ्स पढ़ाते हुए, बच्चों को मोटिवेट करते हुए और जेई में उनका ड्रीम अचीव कराते हुए। तो बच्चों, क्योंकि अब आप बड़े हो रहे हो, आप क्लास 11th में जाने वाले हो, इसलिए बेटा ये वीडियो आज मैं लेकर आया हूं जिसमें आपको मैं कंप्लीट रोड मैप देने वाला हूं कि 10th class से IIT तक का सफर कैसा होने वाला है, IIT की तैयारी क्यों करनी चाहिए। इंजीनियर तो बेटा आप ढेर सारे कॉलेजेस से बन सकते हो, बहुत सारे कॉलेज हैं जो इंजीनियर बनाते हैं, लेकिन IIT में ऐसा खास क्या है जिसके थ्रू आपको आईआईटीएन बनना है, आपको इंजीनियर बनना है। और IIT के को लेके इस देश के सारे के सारे बच्चे इतने ज्यादा ऑब्सेस्ड, इतने ज्यादा पागल क्यों हैं, IIT में ऐसा क्या है? तो बेटा आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि IIT ही क्यों, IIT में सिलेक्शन कैसे होता है, क्या-क्या चीजें आपको IIT में अच्छी रैंक दिला सकती हैं और कौन सी ऐसी गलतियां हैं अगर आपने वो गलतियां करी तो आप अपने सपने से भी दूर जा सकते हो। साथ में बेटा ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि एक एवरेज बच्चे का टाइमलाइन क्या होता है पढ़ाई का, जिसके थ्रू उसकी IIT में क्या पता रैंक ही ना आए या फिर रैंक बहुत खराब है, और क्या टाइमलाइन होता है एक ऐसे बच्चे का जो फाइनली जेएआरएच बनता है, JEE एडवांस रैंक होल्डर बनता है। तो बेटा आज के वीडियो में ये सारी चीजें बेटा हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले बेटा शुरू करते हैं आज का सेशन एक सवाल से कि IIT ही क्यों, अगर आपको इंजीनियर बनना है तो IIT से ही क्यों बनना है और IIT की तैयारी ही क्यों करनी है। मैं नीचे कमेंट सेक्शन में बेटा आपसे कमेंट्स चाहता हूं, नीचे जाते ही बेटा कमेंट करो कि आप IIT से ही इंजीनियरिंग क्यों करना चाहते हो। और प्लीज बेटा ये कमेंट करना, क्योंकि वो कमेंट देख के ही मुझे पता लगेगा कि बच्चों ने किस लेवल पे पार्टिसिपेशन दिखाया है। तो देखो भैया, आपने शायद कमेंट कर दिया होगा वीडियो को पॉज करके। तो बेटा अभी हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि IIT में ही क्यों जाना है, क्योंकि हर साल IIT में बेटा 13 से 14 लाख बच्चे IIT का एग्जाम देते हैं, जिसमें से हार्डली 6 से 8 हजार बच्चों को ही अपनी मनपसंद IIT में मनपसंद ब्रांच मिलती है। तो आप ये कंपटीशन के लेवल से बेटा समझ सकते हो कि जो सबसे जो भौकाली ब्रेन्स हैं कंट्री के, सबसे ज्यादा जो बेस्ट ब्रेन्स हैं कंट्री के, सबसे ज्यादा जो हार्ड वर्किंग ब्रेन्स हैं कंट्री के, उनके साथ बेटा आपको पढ़ने का मौका मिलता है। क्योंकि भैया IIT में बेस्ट ब्रेन्स जाते हैं, सबसे ज्यादा हार्ड वर्किंग लोग जाते हैं, तो आप उनके साथ रोज रहते हो, उनके दिमाग के साथ रोज इंटरेक्ट करते हो। तो जब आप बेस्ट लोगों के साथ रहते हो तो खुद में बेटा आप बेस्ट बन जाते हो। अगर बेटा आप टॉप से टॉप कंपनी देखो, बहुत सारी ऐसी वर्ल्ड में कंपनीज हैं, आपको भी पता होगा, नीचे कमेंट करके बताना, उनके, उनकी जो टॉप पोजीशंस में बेटा जो लोग हैं उसमें जो मोस्टली जो सीईओज हैं वो भी बेटा आईआईटीएंस हैं।
साथ में अगर बेटा आप इसरो में देखोगे और बहुत हद तक अगर नासा आसा में भी जाओगे तो आपको जितने भी वहां स्पेस इंजीनियर्स होते हैं या फिर स्पेस साइंटिस्ट होते हैं वो भी आपको आईआईटीएन ही मिलेंगे। मतलब IIT आपको बहुत ज्यादा स्कोप देता है। IIT आपको वर्ल्ड का बेस्ट कंप्यूटर इंजीनियर बनने का स्कोप देता है। IIT, IIT आपको वर्ल्ड का बेस्ट सिविल इंजीनियर बनने का स्कोप देता है। IIT सिर्फ यहां जमीन तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, IIT आपको स्पेस इंजीनियर बनने का भी बहुत बड़ा मौका देता है। अगर भैया आप टॉप, टॉप कंपनीज देखो, अगर भैया आप गूगल का सीईओ देखो तो वो भी कौन है, वो भी बेटा आईआईटीएन से है। उनका नाम जल्दी से बेटा नीचे आपको कमेंट करना है। अगर भैया आज का जो स्टार्टअप जो कल्चर चल रहा है उसके जो मोस्ट ऑफ द जो फाउंडर्स हैं, बहुत सारे ऐसे इंडिया में और वर्ल्ड में स्टार्टअप्स हैं जिसके जो फाउंडर्स हैं वो खुद आईआईटीएंस हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि जो IIT है वो आपको बहुत ही वाइड रेंज कवर कराता है। IIT में जाके बेटा जो आपको एक्सपोजर मिलता है बेस्ट स्टूडेंट्स के साथ, बेस्ट प्रोफेसर्स के साथ, वहां पे पूरे वर्ल्ड की कंपनीज आती हैं, वर्ल्ड के टॉप लोगों के सेमिनार्स होते रहते हैं जिनके साथ इंटरेक्ट करके आप भी बेटा सपने देखना सीख जाते हो। और वो जब बेटा आप सपने देखते हो तो आप भी उनमें से एक हो जाते हो। तो बच्चों इसलिए आपको IIT से ही इंजीनियर बनने का सपना देखना चाहिए। अभी मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं कि आपको सिर्फ इंजीनियर नहीं बनना, आपको IIT से बीटेक करके इंजीनियर बनना है। अब इसके बेटा अगर आगे की मैं बात करूं कि सर कैसे आईआईटीएन बनना है, सर वो कौन सा एग्जाम है जिसके थ्रू आईआईटीएन बना जाता है, तो देखो भैया इस देश में बेटा दो एग्जाम है, पहला है JEE मेंस, दूसरा है JEE एडवांस। और भी ज्यादा इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट्स हैं जिसमें एंट्री के लिए जि, जिन कॉलेज में एंट्री के लिए बेटा एग्जाम होते हैं, लेकिन भाई साहब ये JEE मेंस और एडवांस आपको IIT के दरवाजे तक छोड़ते हैं। ये जो भैया JEE मेंस का एग्जाम है ये हर साल आपको दो बार देने का मौका मिलता है। एक बार भैया मिलता है जनवरी में, अगर आपका इसमें भैया अच्छा स्कोर आ जाए तो आपको दूसरा अप्रैल वाला बेटा देने की जरूरत नहीं होती। मतलब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि जो JEE मेंस का एग्जाम है बेटा वो जनवरी में होता है और साथ में बेटा क्या अप्रैल में भी होता है। अगर आपका जनवरी में ही अच्छा स्कोर बन जाता है तो अप्रैल की देने की जरूरत नहीं है। अगर भाई साहब आपका जनवरी में अच्छा नहीं बनता है तो आप अप्रैल में दीजिए, और इन दोनों में से जो बेटा बेस्ट स्कोर होता है वो आपका कंसिडर किया जाता है। मतलब कि आपको एग्जाम देने के दो मौके मिलते हैं, जैन और अप्रैल, हर साल का जनवरी और हर साल का अप्रैल। इसमें जो आपका बेस्ट स्कोर होता है वो बेटा कंसिडर कर लिया जाता है। उसके बाद में अगर जनरली अगर मैं एक चीज आपको बताऊं कि टोटल कितने लोग JEE मेंस के लिए अपीयर करते हैं, तो अप्रोक्सीमेट डेटा यह है कि बच्चों अप्रोक्सीमेट देखो तेरह लाख बच्चे, तेरह लाख बच्चे हर साल JEE मेंस के लिए अपीयर करते हैं। कई बार ये पिछले कुछ सालों में डेटा ग्यारह बारह लाख भी था, लेकिन अगर पिछले दो सालों के डेटा की बात करी जाए तो तेरह से चौदह लाख बच्चे JEE मेंस के लिए अपीयर करते हैं। <coughs> इनमें से जो टॉप, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई, इनमें से जो टॉप ढाई लाख बच्चे हैं, 2.5 लाख स्टूडेंट्स हैं, उनको बेटा JEE एडवांस में अपीयर करने का मौका मिलता है। मतलब ये जो 13 से 14 लाख बच्चे हैं उसमें हर कोई JEE एडवांस नहीं दे सकता, वही बच्चे दे सकते हैं जो टॉप ढाई लाख बच्चे हैं। और उन टॉप ढाई लाख बच्चों में से 10 से बारह हजार बच्चों को IIT का सपना पूरा होता है, उनको किसी IIT में जाने का मौका मिलता है। अब आप जानते हो बहुत घबरा गए होगे। आप क्यों घबरा गए होगे? आप ऐसे घबरा गए होगे, सर अगर मानो सर इन 14 लाख लोग अपीयर करे, मैं अगर टॉप 10,000 में नहीं हुआ तब तो मैं IIT में नहीं, नहीं पहुंच पाऊंगा, मैं तो IIT में नहीं पहुंच पाऊंगी। तो बेटा देखो, निराश होने की जरूरत नहीं है। अगर आपका IIT में नहीं हुआ तो और भी ज्यादा इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे एनआईटीज होती हैं, जैसे ट्रिपल आईटीज होती हैं, बहुत अच्छे अच्छे रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेजेस होते हैं, कुछ प्राइवेट कॉलेजेस बहुत अच्छे हैं जैसे कि बिट्स पिलानी या फिर इसरो, यहां सब जगह बेटा बच्चे जाते हैं। हाँ, IIT का अपना इंपॉर्टेंस है, लेकिन इनका भी इंपॉर्टेंस कम नहीं है जो इंस्टीट्यूट्स बच जाते हैं। एनआईटी हो गया, इसरो आप तो जानते हो, ट्रिपल आईटी हो गया, और भी आरईसीज होते हैं, रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेजेस, जो अपने अपने स्टेट के टॉप कॉलेजेस होते हैं। अब इसके बाद में क्या होता है भाई? अब सर ये तो देखिए हमने जान लिया, हमने ये तो जान लिया कि IIT क्यों करनी चाहिए, IIT के लिए कौन सा एग्जाम होता है, लेकिन सर ये तो बताइए कि IIT के लिए सर क्या है रोड मैप, सर क्या हमारा रोड मैप होना चाहिए, सर हमें कैसे तैयारी करनी है IIT की। तो देखो क्लास इलेवेंथ में जाते ही सबसे पहले बेटा एक मैं टाइमलाइन शेयर करता हूं। जनरली जैसे बेटा ये 2024 चल रहा है, आप जैसे क्लास, आप क्लास टेंथ के एग्जाम दोगे, आप बेटा क्लास इलेवेंथ में पहुंच जाओगे। तो जनरली बच्चे क्या करते हैं बेटा, अप्रैल से किसी ना किसी कोचिंग में एनरोल हो जाते हैं। जैसे हमारे केस में आप sankalp bharat JEE का एक बैच आने वाला है, जिसमें बेटा जिसका अभी आपको सरप्राइज आपको मिलेगा, आज के वीडियो में नहीं मिलेगा, आगे आपको वीडियो मिलेगा, जिसके थ्रू बेटा आप उसमें एनरोल हो जाइएगा, ठीक है ना। उसके बाद में क्या है बेटा, अप्रैल 2024 से मार्च 2025 तक इलेवेंथ क्लास का बेटा सिलेबस कंप्लीट कराया जाता है, जिसमें बोर्ड्स का भी पढ़ाया जाता है, साथ में बेटा JEE का भी पढ़ाया जाता है। उसके बाद में बेटा मार्च 2025 से लेके दिसंबर 2025 तक आपका जो ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस विद बोर्ड्स बेटा कराया जाता है, JEE का भी होता है, मेंस का भी होता है, एडवांस का भी होता है, साथ में बेटा बोर्ड्स का भी होता है। उसके बाद में भैया जनवरी 2026 में आप जानते हो कि JEE मेंस का अटेम्प्ट 1 होगा और JEE मेंस का अटेम्प्ट 2 बेटा अप्रैल में होता है। जनवरी से लेके ये अप्रैल तक के बीच में बोर्ड्स होते हैं और ढेर सारे बच्चों के एग्जाम होते हैं। और मैं तो यही बच्चों से बोलता हूं कि इतनी मेहनत करनी है, इतनी मेहनत करनी है आपको, इतनी मेहनत करनी है कि भैया जनवरी के फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका JEE मेंस में एक बढ़िया स्कोर मिल जाए। बढ़िया स्कोर क्या होता है, जब आप तैयारी स्टार्ट करोगे तो धीरे धीरे बेटा आपको आइडिया लगेगा, सब कुछ एक वीडियो में बेटा आइडिया नहीं लग सकता। तो भैया ये जो जनवरी से लेकर अप्रैल तक का सफर अगर आपको इजी करना है तो बेटा जनवरी में ही आपको फोड़ देना है। उसके बाद में एक बार जब बोर्ड एग्जाम हो जाता है, आप अगर टॉप 2.5 लाख स्टूडेंट्स में होते हो तो आपको JEE एडवांस में अपीयर करने का मौका मिलता है। उसका एग्जाम एक ही दिन होता है, एक दिन में दो एग्जाम होते हैं, एक सुबह 9 से 12, दूसरा शाम को 2 से 5। उसमें अगर आप आपका स्कोर अच्छा मिलता है, बनता है, आप कट ऑफ क्रॉस करते हो तो भैया आप JEE एडवांस को क्रैक कर लेते हो और फाइनली आपको जब काउंसलिंग होती है, काउंसलिंग सेशन के अकॉर्डिंग आपको IIT में जाने का मौका मिलता है। कौन सा IIT मिलेगा, कौन सी ब्रांच मिलेगी, ये सब बेटा डिपेंड करता है कि आपका स्कोर कितना था और काउंसलिंग उस टाइम होती है, जो कि आज से दो साल बाद की बात है। ये धीरे धीरे बेटा जैसे आप कोर्सेज में इनरोल होगे आप चीजों को सीख जाओगे। अब देखो भैया ये जो टाइमलाइन है, ये देखो बेटा टॉपर्स की टाइमलाइन है, ये जो आप देख रहे हो this is topper timeline. तो देखो यार IIT की तैयारी हर कोई करता है, लेकिन जो लोग एकदम टॉप रैंक्स लेके आते हैं, टॉप स्कोर लेके आते हैं, उनकी बेटा टाइमलाइन थोड़ी डिफरेंट दिखती है। वो अपना कोर्स कोचिंग से थोड़ा आगे चलाते हैं। जैसे वो जो बच्चे होते हैं बेटा अप्रैल में ही स्टार्ट करते हैं, पर वो अपना ऐसे करिकुलम डिजाइन करते हैं कि जनवरी 2025 तक उनका क्लास इलेवेंथ खत्म हो जाए, फिर जनवरी से लेके अक्टूबर 2025 तक उनका क्लास ट्वेल्थ खत्म हो जाए। इसके थ्रू क्या होता है, जब बेटा अक्टूबर से लेके ये जो जनवरी तक का टाइम होता है, फर्स्ट अटेम्प्ट तक का टाइम होता है, उस टाइम वो ढेर सारे मॉक टेस्ट देते हैं, ढेर सारा रिवीजन करते हैं, स्कूल में ध्यान देते हैं, एनसीईआरटी पढ़ते हैं। आपको ये चीज बेटा ध्यान देनी होगी कि अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हो तो सम-, समझना कि जनता से पीछे हो रहे हो। मॉक टेस्ट की इंपॉर्टेंस अभी मैंने आगे वीडियो में बेटा कवर करी हुई है। उसके बाद भैया जनवरी में जब JEE मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट होता है, उसी में उनका इतना स्कोर बन जाता है, क्योंकि JEE mains comparatively JEE advance से बेटा बहुत इजी होता है, उसमें उनका इतना अच्छा स्कोर बन जाता है और उसी स्कोर के थ्रू, उसी स्कोर के थ्रू उनका पहले अटेम्प्ट में ही बेटा JEE मेंस क्रॉस हो जाता है, वो पता लग जाता है। लाइक किसी का अगर 200 स्कोर बन गया, 300 नंबर का पेपर होता है, इसका मतलब कि वो टॉप 2.5 लाख बच्चों में क्या उसकी रैंक तो भैया 10,000 11,000 के करीब आई जाएगी। उसके बाद में बेटा जो जनवरी से लेके जो, जो मई तक का टाइम होता है, मई में बेटा JEE एडवांस का पेपर होता है। तो ये जो, ये जो मोटे मोटे जो 4 से 5 महीने होते हैं, इसमें बच्चे बोर्ड्स में ध्यान देते हैं, ढेर सारे मॉक टेस्ट भी देते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं पर देते हैं, और साथ में JEE एडवांस की उस टाइम तैयारी करते हैं, क्योंकि JEE एडवांस में ढेर सारे बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने होते हैं। तो मेरी तरफ से बेटा सजेस्टेड है कि आपका जो टाइमलाइन है वो कुछ ऐसा दिखना चाहिए। अब हाँ, ये सारी बातें अभी आपको भैया थोड़ी सी नई लग रही होंगी क्योंकि आप नए नए ताजे ताजे क्लास इलेवेंथ में जाने वाले हो, लेकिन ट्रस्ट मी जैसे आप क्लास इलेवेंथ में तैयारी करना स्टार्ट करोगे विद इन 15 टू 20 डेज ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। अभी चीजें बहुत नई नई लग रही होंगी पर धीरे धीरे बेटा चीजें आप देखो सीख जाओगे। अब उसके बाद क्या बात आती है कि देखिए यार क्या क्या ब्लंडर्स बच्चे करते हैं IIT की तैयारी के दौरान जो आपको नहीं करनी है। सबसे पहले अब तक क्या होता था कि अगर एक हफ्ते भी आपने क्लास मिस कर दी तो यार आठवें नौवें दिन आप आराम से बैठ गए कॉपी पेन लेके सब कुछ पढ़ डाला और आपका पूरा का पूरा बैकलॉग कवर हो जाता था। अब तक ऐसा ही होता था। क्या मैं सही बोल रहा हूं? सही बोल रहा हूं? नीचे बेटा यस विद दिल कमेंट करो। लेकिन अब आपको यह वाली चीज भैया ध्यान देनी होगी कि अगर आपने क्लासेस मिस करी then no one is going to help you. क्योंकि जानते हो कोर्स बहुत ज्यादा है। अगर आप बहुत ही आ, मतलब कि ऐसी फालतू में क्लासेस मिस करते हो, बीमार हो, ये हो, उस टाइम तो चलता है, लेकिन अगर आप जानबूझ के क्लासेस मिस करते हो, आप सोचते हो कि बैकलॉग कवर हो जाएगा, तो बेटा बैकलॉग कवर नहीं हो पाएगा। अगर आप होमवर्क मिस करते हो तो बेटा बहुत दिक्कत होने वाली है। अभी आपको बेटा एक प्रॉमिस करना होगा, नीचे कमेंट करो प्रॉमिस विद अ दिल कि हाँ सर चाहे कुछ भी हो जाए, जब तक रीजन बहुत भयानक ना हो, मैं क्लासेस मिस नहीं करूंगा, मैं क्लासेस मिस नहीं करूंगी और रोज का होमवर्क रोज करूंगा, रोज का होमवर्क रोज करूंगी। अगर भाई रोज का होमवर्क आप रोज नहीं करोगे तो आप बहुत सारे बच्चों से पीछे होते जाओगे। बहुत सारे लोगों के मन में डाउट आता है क्या बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चे ही JEE क्रैक कर पाते हैं? तो आंसर है नो, नहीं, बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट बच्चे नहीं। मुझे तुमसे इंटेलिजेंस कितनी चाहिए भैया? अगर आपकी इंटेलिजेंस की बात करूं, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो ये समझ लो आप काबिल हो। हाँ, आप इतने इंटेलिजेंट हो कि आप JEE को क्रैक कर पाओगे। कोई बच्चा इंटेलिजेंट 50 से 60% हो सकता है। अगर मानो 100 में से मैं मार्किंग दूं, अगर आप 50, 50 आउट ऑफ 100 बेटा इंटेलिजेंट हो, लेकिन हार्डवर्क आपका 200 होना चाहिए आउट ऑफ 100, समझ लो जस्ट डबल होना चाहिए। मतलब इतिहास गवाह है, जितने लोगों ने IIT को क्रैक किया है, इंटेलिजेंस उतनी सबके अंदर होती है जिसके थ्रू आप IIT का दरवाजा जाके क्रॉस कर सकते हो। लेकिन क्या आपके अंदर दम है? क्या आपके अंदर इतनी हार्डवर्क करने की दम है? क्या आपके अंदर एक भी क्लास नहीं मिस करने की दम है? क्या रोज का होमवर्क रोज करने की दम है? अगर ये दम है तो ही बेटा आप IIT क्रैक कर सकते हो, आप IIT के अंदर जाके पढ़ सकते हो। क्योंकि जो आईआईटीएन होता है, जो IIT के लोग होते हैं, वो लोग ऐसे स्टूडेंट चाहते हैं जो कभी हार ना माने, जो डीमोटिवेट हो, आंसू निकलते रहें लेकिन फिर भी पढ़ाई करते रहें। आपको ऐसा बच्चा बनना है। ध्यान देना, डीमोटिवेशन बेटा बहुत ही टेम्परेरी होता है। जो आईआईटीएन होता है, जो आईआईटीएन होती है, वो चाहे जितने डीमोटिवेटेड हो, जितने भी डीमोटिवेटेड हो, उस डीमोटिवेटेड सिचुएशन में आंसू निकलते हुए भी वो क्वेश्चन कर रहे होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि demotivation is temporary, hard work is permanent. उसके बाद की बेटा बात करें, अगर आप पीरियोडिक रिवीजन नहीं करते, पीरियोडिक रिवीजन मतलब आप चीजों को रिवाइज नहीं करते हो, अगर आपके पास फ्री टाइम है उसके बाद भी आप रिवीजन नहीं कर रहे हो तो भी बेटा आप पीछे होते रहोगे। तो रिवीजन में बेटा आपको बहुत ही खास तौर पे ध्यान देना है। आपको ये संडे को बेटा एक शेड्यूल बनाना है कि मंडे से लेकर सैटरडे जितना आपने कोचिंग में पढ़ा है, संडे को बेटा आपको वो रिवाइज ही करना है। अगर आप रिवीजन नहीं कर रहे हो, संडे में आपने कोई भी अपना ऐसा कोई टाइमलाइन नहीं बनाया है जिसमें आप रिवीजन नहीं कर रहे हो, तो बेटा आप जैसे जैसे चीजें आगे पढ़ते जाओगे पुरानी चीजें भूलते जाओगे। उसके बाद क्या आती है, पुअर रिसोर्सेस। पुअर रिसोर्सेस का मतलब ये होता है, बहुत सारे बच्चे ऐसा करते हैं कि जैसे आपको मैथ्स लगानी है, सर हमने आर डी शर्मा भी लगा ली, हमने आर एस अग्रवाल लगा ली, हमने सर तनेजा जी की किताब लगा दी, हमने ढेर सारी किताबें लगा ली।
अगर आप इस एक्टिविटी में जाते हो तो बेटा इसे बोलते हैं पुअर रिसोर्स। मैं आपसे यह कहना चाहता हूं, आप जिस भी कोचिंग में पढ़ रहे हो उसकी रोज डीपीपी लगाओ, उसका मॉड्यूल लगाओ, उससे उस, वो जितने क्वेश्चंस कराते हैं वो लगाओ, पीवाईक्यूज लगाओ, जो जो कोचिंग में लगाने को कहा जाता है वो लगाओ। आपको 10-15 बेटा किताबें लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 10-15 किताबों में भी सेम कंटेंट दिया होगा। तो अब आपको यह ध्यान देना होगा, अब तक आपने क्लास 10 तक जो गलती करी सो करी, लेकिन क्लास 11 से बेटा ये आपको ध्यान देना होगा कि अब जो भी किताब आपको कोचिंग में बोली जाएगी वही किताब लगानी है, पूरी लगानी है। अगर कोचिंग में टीचर बोलते हैं कि यार ये वाली किताब आपको, आपको कोई किताब लगाने की जरूरत नहीं है, अगर कोचिंग में ऐसा बोल दिया गया आपको सिर्फ मेरे नोट्स करने हैं, आपको जो शीट्स मिलेगी वो करनी है, अगर उसको बेटा आप डेडिकेशन के साथ लगाते हो तो आपको कोई भी एक्स किताब लगाने की जरूरत नहीं है। कोचिंग में जो जो मटेरियल बोला जाए आपको सिर्फ वही लगाना है, 50 किताबें नहीं लगानी है। अगर भी आप टेस्ट मिस करते हो तो देखो सबसे जो बड़ी चीज है जिसकी वजह से बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता वो होता है टेस्ट मिस करना। टेस्ट बेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एग्जाम में जो टेस्ट होते हैं आपके भले ही बेटा नेगेटिव नंबर आ रहे हैं कोचिंग में, लेकिन उसके बाद भी आपको टेस्ट देना है। अगर आपने टेस्ट मिस कर दिया तो समझ लेना आप 80% कंपटीशन से बाहर हो चुके हो, क्योंकि टेस्ट बेटा एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हमें बहुत बार ऐसा लगता है, बहुत बार ऐसा फील होता है कि हमें ये वाला चैप्टर आता है, लेकिन क्या पता आपको उस चैप्टर की थ्योरी आती हो, जबकि JEE मेंस एंड एडवांस में क्या होता है, JEE मेंस एंड एडवांस में बेटा क्वेश्चंस आते हैं। क्या पता आपको थ्योरी आती हो लेकिन क्वेश्चंस को क्रैक करना ना आता हो, लेकिन आप एक ऐसे भ्रम में जी रहे हो क्योंकि आपसे कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं लेकिन आपको यह नहीं पता कि कुछ और सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं जो आपसे नहीं होते हैं। तो जो टेस्ट होता है वो एक रियलिटी चेक होता है। बहुत सारे ऐसे बच्चे मैंने देखे हैं जिनके शुरू के 10-15 टेस्ट में कोचिंगों में बहुत कम नंबर आए, लेकिन वो टेस्ट देते रहे। उनके अंदर बेटा एक पॉजिटिव एटीट्यूड था, उनके अंदर यह था कि यार किसी भी तरह मुझे टेस्ट में बहुत अच्छा स्कोर बनाना है, दिन रात लगे रहना है। उन्होंने एक भी टेस्ट मिस नहीं किया, प्रॉपर उन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई और एक टाइम ऐसा आ गया कि वही बच्चे जिनके बहुत कम नंबर आते टेस्ट में, उनका बहुत अच्छा स्कोर फाइनली IIT JEE के एग्जाम में बना। तो आपको यह चीज ध्यान देनी है कि चाहे आपका कोई सहेला, कोई सहेली आपको कोई भी गाइड करे कि यार टेस्ट नहीं देना है, तो समझ लेना कि सबसे बड़ा दुश्मन वही है, क्योंकि टेस्ट अगर नहीं दोगे, टेस्ट देना छोड़ दोगे तो 80% कंपटीशन में आप वही बाहर हो जाते हो। अब ये तो भैया बात होगी कि क्या-क्या चीजें आपको नहीं करनी है। अब ये बात करते हैं क्या-क्या चीजें करनी है। सबसे पहली चीज क्या है भाई, आपको देखो बेटा रेगुलर पढ़ाई करनी है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। सर ये रेगुलर पढ़ाई का मतलब क्या है? बहुत सारे बच्चे मैंने ऐसे देखे जो एक दिन पढ़ लेते हैं 7-8 घंटे, उसके बाद वो इतने खुश हो जाते हैं कि अगले 2-3 दिन कुछ नहीं पढ़ाई करते।
क्लास टेंथ तक ये एटीट्यूड से आप एग्जाम क्रैक कर लेते थे, क्योंकि क्लास टेंथ तक आपके फिजिक्स में शायद पांच चैप्टर थे, केमिस्ट्री में पांच चैप्टर थे। अब भैया पंद्रह पंद्रह चैप्टर क्लास इलेवेंथ में फिजिक्स और केमिस्ट्री के होने वाले हैं। आप देखो टेंथ से जो इलेवेंथ का जंप है, इसमें फिजिक्स भी बेटा बहुत इवॉल्व करने वाली है। केमिस्ट्री में inorganic chemistry, organic chemistry, physical chemistry, बहुत सारी चीज आने वाली है। मैथ्स में बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ कैलकुलस होने वाला है क्लास इलेवेंथ में, अच्छा लेवल का अलजेब्रा आने वाला है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आने वाली, ढेर सारे फॉर्मूले आने वाले हैं। तो अगर आपका ऐसा एटीट्यूड है कि आप एक दिन बारह घंटे पढ़ो फिर अगले तीन दिन पढ़ाई ना करो, तो बेटा IIT is not for you. अगर आप एक दिन बारह ना पढ़ो, आप ये सोच लो कि मुझे रोज पढ़ना है, मिनिमम छह से सात घंटे पढ़ाई करनी है, सेल्फ स्टडी करनी है, तो बेटा आप सही ट्रैक पे हो। क्योंकि IIT में आपको एक चीज ध्यान देनी होगी, वही बच्चा क्रैक करता है जो रोज पढ़ता है, वो बच्चा कभी क्रैक नहीं करता जो एक दिन तो अट्ठारह घंटे पढ़ ले फिर हफ्ते भर पढ़ाई ना करे। तो बेटा इस वाले एटीट्यूड से आपको बचना है। दूसरी चीज आती है कि सर कैसी पढ़ाई करनी है। अब तक क्लास टेंथ तक की आपकी पढ़ाई क्या होती थी, आपकी थ्योरी बेस्ड होती थी, आपसे डेफिनेशन पूछी गई, आप वही जाके बेटा बता के चले आते थे। लेकिन अब आपको क्या करना है, अब बेटा क्वेश्चन बेस्ड पढ़ाई होनी चाहिए, क्योंकि JEE मेंस और एडवांस में क्वेश्चंस न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। अगर आपने ढेर सारे न्यूमेरिकल लगाने का एक अपने आप से वादा कर लिया, अगर आपने सोच लिया, आपने खुद से वादा किया कि मुझे पर डे ये तो रखना ही है, अभी धीरे धीरे आपको क्लासेस में भी बेटा चीजें बताई जाएंगी, पर शुरू में आपसे बात करूं कि यार मुझे देखो पर डे कम से कम पचास न्यूमेरिकल पीसीएम के मिला के लगाने ही हैं, अच्छे लेवल के लगाने हैं। शुरू में ये नंबर कम होगा जब आप कोचिंग ज्वाइन करोगे, क्या पता इतना भी पढ़ाया ही ना जाए शुरू के एक हफ्ता कि आप पचास क्वेश्चन कर पाओ, लेकिन जैसे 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 आपका कोर्स होता जाएगा वैसे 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 आपको धीरे धीरे आपको number of questions per day जो प्रैक्टिस करने हैं वो आपको बढ़ाने पड़ेंगे। ध्यान देना, एक ऐसा बच्चा जो क्लास टेंथ में बहुत अच्छा करता है, जरूरी नहीं कि वो क्लास इलेवेंथ में भी अच्छा करे, क्योंकि क्लास टेंथ में क्या पता वो बच्चा या बच्ची थ्योरी बेस्ड पढ़ाई की वजह से अच्छा कर रहा हो, लेकिन अब भैया चीजें आने वाली हैं क्वेश्चन बेस्ड में, और जब चीजें बेटा क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस्ड में आती हैं तो वो बच्चे अच्छा करने लगते हैं जो प्रैक्टिस ज्यादा करते हैं। आपने सुना होगा कि practice makes a man perfect. उस टाइम सिर्फ आदमी लोग काम करते थे इसलिए मैन बोला गया था, पर आज की डेट में औरतें भी काम करती हैं। तो ध्यान देना, प्रैक्टिस मेक्स आ आईआईटीएन परफेक्ट, ये ध्यान देना है। अगर आपको IIT में बहुत अच्छा स्कोर बना के आना है तो आपको बेटा आपको खूब प्रैक्टिस करनी होगी, आपको ये ध्यान देना होगा कि डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन जो आपके कोचिंग में कराए जा रहे हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं JEE मेंस एडवांस के, वो सारे के सारे आपको करने होंगे और धीरे धीरे अभी आपको समझ में आएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस लगाने हैं। उसके बाद में आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, पढ़ने के नाम पे लोग अपनी नींद को कुर्बान करते हैं। वो लोग सिर्फ चार घंटे पर डे सोते हैं, रात भर पढ़ाई करते हैं, सिर्फ चार घंटे सोते हैं। कुछ बच्चे आप ऐसा करते हैं, सही बता रहा हूं, मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं जो कि दिन में यार छह घंटे सोते हैं। सर छह घंटे तो सोना सही है, लेकिन वो छह घंटे जानते हो कैसे सोते हैं? टुकड़ों में सोते हैं, दो घंटे रात में, दो घंटे दोपहर को, दो घंटे शाम में। तो यार ऐसा आपको ध्यान देना है कि यार देखो, नींद के साथ जो इंसान कॉम्प्रोमाइज करता है वो लॉन्ग रन में बेटा फ्लॉप हो जाता है। आपने सुना होगा कि यार आप गाड़ी सोचो यहां से आप दिल्ली की तरफ लेके जा रहे हो, गाड़ी चलाते जा रहे हो, चलाते जा रहे हो, चलाते जा रहे हो, पर आप कह रहे हो कि आपके पास पेट्रोल भराने का टाइम नहीं है, तो गाड़ी एक दिन रुक जाएगी। और ये वही चीज है, अगर आप रोज पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, नींद रूपी पेट्रोल नहीं ले रहे हो, तो गाड़ी एक दिन आपकी बंद हो जाएगी। और IIT में वही बच्चे जाते हैं जो दिमाग से बेटा हमेशा कूल होते हैं, दिमाग से हमेशा हैप्पी होते हैं। और ध्यान देना, दिमाग से कूल होना, दिमाग से खुश होना, ये चॉइस होती है। ये ये किसी के अंदर इनबिल्ट नहीं होता है। भगवान लिख के नहीं भेजता कि जाओ तुम कूल रहोगे, तुम टेंशन में रहोगे, ऐसा नहीं होता। ये एक चॉइस होती है। जब भी कभी आपको लगे कि बहुत टेंशन हो रही है, बहुत परेशानी हो रही है, बस ध्यान देना मेरी बात पे कि वही बच्चा, वही बच्चे IIT में, बच्ची IIT में जाके फोड़ते हैं जो कि सात से आठ घंटे कंटिन्यूअस रात में स्लीप लें, जो खुश रह के ढेर सारी मेहनत करते हैं, वही बच्चे बेटा फाइनली IIT के दरवाजे के अंदर जाते हैं। तो नियम बेटा एकदम सिंपल है, पूरी नींद लो, अच्छा खाओ, खुश रहो, लेकिन रोज पढ़ाई करो, देखना जीत तुम्हारी होगी। उसके बाद आता है यार ब्लाइंड फेथ ऑन टीचर्स। आपको जहां भी कोचिंग लेनी है उस टीचर के ऊपर पूरा आप रिसर्च कर लो। एक बार आपने रिसर्च कर लिया तो उस टीचर के ऊपर आपको ब्लाइंड फेथ रखना होगा। वो टीचर जो मटेरियल आपको लगाने को कहे वो बेटा आपको ढंग से लगाना होगा। टीचर पे विश्वास नहीं, अंधविश्वास रखना है, क्योंकि अगर आपने कोचिंग में एडमिशन लिया है तो आपने सारा रिसर्च करके लिया होगा। वो टीचर जैसे पढ़ने को आपको कहें वैसे ही पढ़ना है और कोई ना कोई ब्रांडेड कोचिंग में ही जाना है। कभी ऐसा नहीं करना है कि कोई नॉन ब्रांडेड जहां पे कभी रिजल्ट ही नहीं, आप ऐसी कोचिंग में चले जाओ। तो यार बहुत सारे टीचर्स जो होते हैं वो टीचर्स आपको ऐसे चूज करने हैं जिन्होंने प्रीवियसली रैंक प्रोड्यूस करी हुई है। तो आपको टीचर्स पे बेटा बहुत ज्यादा फेथ करना है। ये सारे पॉइंट्स बेटा आपको दिमाग में रखने हैं। जैसे जैसे आप हमारे कोर्स में आओगे, आगे बढ़ोगे, आपको और ज्यादा बेटा हम लोग गाइडेंस देंगे। अब यही आता है कि कैसे हम टीचर्स आपकी हेल्प करने वाले हैं IIT JEE preparation में। तो यार जाइए, सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए जाके sankalp bharat JEE चैनल, जिसमें बहुत ही जल्दी आपके लिए हम बहुत ज्यादा कंटेंट लेके आने वाले हैं, आपके लिए गाइडेंस लेके आने वाले हैं, मेंटोरशिप लेके आने वाले हैं, जिसके थ्रू आपका क्लास 10 से 11th का ट्रांजिशन इजी हो जाए, क्लास 10 से 11 तक का जंप इजी हो जाए, आपको एक बेटर आइडिया लग जाए कि हाँ अब आपको क्लास 11 से IIT की तैयारी कैसे करनी है। और सबसे पहली चीज बेटा आपको मुझसे ये प्रॉमिस करना होगा, ऑल the best तो आपको मैं बोलता ही हूं कि हाँ सर, हम हमेशा कूल रहेंगे, हम रोज पढ़ाई करेंगे, हमें कोई दिक्कत होगी अपने पेरेंट्स से बात करेंगे, अपने टीचर से बात करेंगे, लेकिन हम कभी हार नहीं मानेंगे। अगर बेटा आप ये प्रॉमिस करते हो तो आपको कमेंट करना होगा प्रॉमिस विद अ दिल। और ये मेरी टैगलाइन है बच्चों, जय बाबा की, लव you all. जल्दी से मिलते हैं sankalp bharat JEE चैनल पे। और अगर आपने अभी जाके सब्सक्राइब कर लिया तो आपको करियर की कसम है नीचे कमेंट करना है सब्सक्राइब विद अ दिल। ठीक है बच्चों, love you all, tata, bye bye.